आज हम साइकेट्रिक में psychosis के बारे में पढ़ेंगे। psychosis आखिर है क्या? अगर सिंपल शब्दों में कहा जाए तो वो सारी सीरियस प्रॉब्लम psychosis है जो कि मेंटल डिसऑर्डर पैदा करती है। अब psychosis जब कभी भी हो जाएगा तो कुछ मेन सिम्टम्स नज़र आते हैं, जिसमें पहला बताया है थॉट डिसऑर्डर। थॉट डिसऑर्डर हो जाने के कारण एक प्रॉब्लम है डेल्यूजन। डेल्यूजन अपने को नजर आएगा। डेल्यूजन है क्या? डेल्यूजन का मतलब है फॉल्स फिक्सेड बिलीफ। आदमी को झूठा भ्रम हो जाता है, आदमी के विचारों में भ्रम छा जाता है। सेकंड सिम्टम है परसेप्शन में भी डिस्टर्बेंस हो जाता है, जिसके कारण हेलुसिनेशन हो जाते हैं। तीसरा सिम्टम बताया है Insight. Insight है जो एब्सेंट हो जाएगी, जिसके कारण आदमी को उसकी कंडीशन के बारे में अगर पूछा जाता है तो ठीक ठीक वो उसका जवाब नहीं दे पाता है। चौथा, loss of contact with reality. आदमी है जो फैंटेसी की दुनिया में रहने लग जाता है, आदमी का रियलिटी से कांटेक्ट खत्म हो जाता है। पांचवा, पर्सनालिटी है जो चेंज हो जाती है। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन टाइप्स के बारे में। psychosis को मेनली तीन भागों में बांटा गया है। फर्स्ट टाइप है वो है Functional psychosis, सेकेंड टाइप है वो है Affective psychosis, और जो थर्ड टाइप है वो है Organic psychosis. Functional psychosis है क्या? Functional psychosis का मतलब है कि साइकेट्रिक की वो सीरियस प्रॉब्लम जिसके हो जाने के बाद आदमी की बॉडी ढंग से काम नहीं कर पाती, आदमी ढंग से काम नहीं कर पाता है, डे टू डे फंक्शनिंग है जो इम्पेयर हो जाती है, बॉडी के हर ऑर्गन की फंक्शनिंग है जो इम्पेयर हो जाती है, उसे अपन कहेंगे Functional psychosis, जिसके अंदर मेनली आता है schizophrenia. schizophrenia हो जाएगा तो आदमी की पर्सनालिटी है जो स्प्लिट हो जाती है, रियलिटी से कॉन्टेक्ट है जो खत्म हो जाता है और आदमी अपने आप में ही खो जाता है। सेकंड है Affective psychosis. Affective psychosis, affect का मतलब होता है मूड, और मूड जब कभी भी mood डिसऑर्डर हो जाता है तो मेनली जो प्रॉब्लम क्रिएट होती है उनका नाम है Mania, depression और बाइपोलर। Mania क्या है? Mania एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसमें कि साइकोमोटर एक्टिविटी का लेवल काफ़ी बढ़ जाता है, आइडियाज़ है जो बहुत सारे आते हैं, मतलब फ्लाइट ऑफ आइडियाज़ आने लग जाते हैं और मूड का लेवल काफ़ी बढ़ जाता है, एलिवेशन ऑफ मूड है जो नजर आता है।
एक और कंडीशन है depression. और depression के हो जाने पे साइकोमोटर एक्टिविटी का लेवल है जो कम हो जाता है, आइडियाज़ की भी कमी हो जाती है, पॉवर्टी ऑफ आइडियाज़ आने लग जाते हैं, मूड भी है जो उदास हो जाता है, सैडनेस ऑफ मूड नजर आता है। तीसरा जो psychosis का टाइप है वो है Organic psychosis. और Organic psychosis जब हो जाएगा तो इसके कारण Dementia हो सकता है, Alzeihmers हो सकता है और Delirium हो सकता है। Dementia क्या है? Dementia एक प्रकार का मेमोरी लॉस है। Dementia के हो जाने से मेमोरी लॉस होने लग जाता है और इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग है जो इम्पेयर हो जाती है। एक और है Alzeihmers. Alzeihmers क्या है? अल्जाइमर जनरली बताया है कि एज से रिलेटेड प्रॉब्लम है और इसके हो जाने से ब्रेन की सेल्स है जो डिसअपियर होना शुरू हो जाती है। सरल शब्दों में कहा जाए तो ब्रेन की सेल है जो डिलीट होना शुरू हो जाती है या डीजनरेट होना शुरू हो जाती है। और लास्ट कंडीशन आती है इसमें Delirium. Delirium एक ऐसी कंडीशन है जिसमें कॉन्शियसनेस के ऊपर क्लाउडीनेस छा जाता है और कॉन्शियसनेस के ऊपर क्लाउडीनेस छा जाने के कारण ना आदमी ढंग से सोच पाता है, ना परसीव कर पाता है, ना डे टू डे काम कर पाता है, जिसके कारण illusion हो जाता है, उसको हेलुसिनेशन हो सकता है, डेल्यूजन भी हो सकता है। Thank you, keep watching basic nursing classes. Once again thank you.